Hey guys, welcome to Devbhoomi Career Point. तो देखिए, डिफेंस के शौकीन जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए यहाँ पे एक वैकेंसी निकली है इंडियन कोस्ट गार्ड में, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत ये वैकेंसी आती है। नाविक डोमेस्टिक ब्रांच की ये भर्ती है और इसमें जो आप आवेदन कर पाएंगे 5 जून से 10 जून तक कर पाएंगे। ध्यान रखेंगे केवल 5 दिन है आपके पास ऑनलाइन आवेदन करने के। 5 टू 10 जून तक आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो क्या है इससे जुड़ी हुई महत्वपूर्ण जो जानकारी, क्राइटेरिया, ये डिस्कस करेंगे। सबसे पहले देखेंगे इसमें eligibility condition and job requirement. तो एलिजिबिलिटी आपकी जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है ये 10th प्लस होनी चाहिए, मतलब आप हाई स्कूल होने चाहिए 50% के साथ, ठीक है। ध्यान रखेंगे 50% आपके हाई स्कूल में होने चाहिए। और साथ ही जहाँ पे जॉब रिक्वायरमेंट जो है ये कुक और स्टीवर्ड पोस्ट के लिए है। ध्यान रखेंगे कुक और स्टीवर्ड पोस्ट के लिए। ध्यान रखेंगे जो इसमें एज मांगी गई है 18 टू 20 ईयर्स, मतलब मिनिमम आपकी एज 18 होनी चाहिए और साथ ही मैक्सिमम आपकी एज 22 होनी चाहिए। अपर एज रिलैक्सेशन मिलेगा आपको as per central government rules, 5 years for S T S C and 3 years for O B C candidates, ठीक है। तो ये हो गई इसकी बात। इसके बाद देखिए पे एंड अलाउंसेस भी यहाँ पे बताया गया है। जो आपकी स्टार्टिंग बेसिक सैलरी होगी वो सेम लाइक जो आर्मी जीडी की होती है या पैरामिलिट्री फोर्स में जो कांस्टेबल की होती है वही सैलरी आपकी यहाँ पे होगी, लेकिन अलाउंसेज आपके ज़्यादा होंगे। प्रमोशन यहाँ पे आप ले सकते हैं। बोला गया है यहाँ पे कि promotion prospect exist up to the rank of Pradhan Adhikari with pay scale of 47,600, मतलब पे लेवल 8 तक आप जा सकते हैं, प्रधान अधिकारी तक आपका प्रमोशन हो सकता है इस पोस्ट में भर्ती होने के बाद, ऐसा बताया गया है, ठीक है। बाकी देखिए आपको मैंने बता दिया 5 दिन में आपको इसको अप्लाई करना है। आप जा सकते हैं join Indian coast guard dot G O V dot in, इनकी वेबसाइट है ऑफिशियल, मैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक दे दूंगा इसका। तो 5 जून से लेकर 10 जून के बीच में आप अप्लाई कीजिए, जो भी एलिजिबल कैंडिडेट्स हैं, जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं, यहाँ पे जाके जो सर्व करना चाहता है कंट्री को, ठीक है। भारतीय तटरक्षक जो बल है, कोस्ट गार्ड, ये सेम लाइक नेवी की तरह होते हैं। जो भी तटरेखा वाले राज्य है उन राज्यों की तटरेखा की सुरक्षा करना इनका दायित्व तो है, ठीक है। तो अच्छी पोस्ट है, ऐसा नहीं है कि नेवी के समतुल्य इस पोस्ट को हम बोल सकते हैं। IndianNavy की एक हिसाब से पैरामिलिट्री फोर्स है ये, आप सिंपली समझिए। जैसे आर्मी के लिए जो बैकअप होता है I T B P, S S B, B S F, C R P F, वैसे ही IndianNavy का बैकअप है ये, ठीक है। तो बाकी इसमें महत्वपूर्ण बात है जो भी दी है मैं देखिए इसको शेयर कर दूंगा आपको टेलीग्राम चैनल पे। और जोन वाइज आप इसको भर सकते हैं, जैसे नॉर्थन जोन में है, देखिए नॉर्थन जोन में रखा गया उत्तराखंड को, ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो उत्तराखंड वाले नॉर्थन जोन से भरेंगे। बाकी सभी सभी सिलेक्शन प्रोसीजर जो होगा आपका, यहाँ पे आपका आ, पहले तो शॉर्ट लिस्टेड होंगे परसेंटेज के हिसाब से, जिसके हाई स्कूल में ज़्यादा परसेंटेज होंगे उनको सेलेक्ट किया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे एग्जाम होगा, ठीक है, एग्जाम रिटन एग्जाम होगा आपका, ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, जिसमें quantitative aptitude, mathematics, general sciences, general English, general awareness आदि के क्वेश्चन भी पूछे जाएंगे, करंट अफेयर्स भी पूछा जाएगा।
उसके बाद आपका फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा, जहाँ पे आपकी 1600 मीटर की दौड़ होगी सात मिनट में, 20 स्क्वाट अप्स होंगे, उठक बैठक जिनको बोलते हैं, टेन पुशअप्स होंगे, ध्यान रखेंगे, ठीक है। ये आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। फिजिकल टेस्ट के बाद आपका मेडिकल टेस्ट होगा और मेडिकल में जो सेलेक्ट होंगे उसके बाद डॉक्यूमेंटेशन होगा, ठीक है। लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पे बताया गया है, तो आपको जो भी डॉक्यूमेंट लाने के लिए बोला गया है वो आप लेकर जाएँ इसमें। और फॉर्म अच्छे से भरे, सावधानी से भरे। देखिए मेडिकल स्टैंडर्ड भी दिया गया है यहाँ पे। मेडिकल स्टैंडर्ड हाइट आपकी मिनिमम एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर होनी चाहिए, चेस्ट आपकी पाँच सेंटीमीटर का फुलाव हो आवश्यक है, और वेट आपका बीएमआई वाला जो मेजरमेंट होता है, ठीक है, बॉडी मास इंडेक्स होता है जो, उसके हिसाब से होना चाहिए। और हियरिंग भी नॉर्मल होनी चाहिए। विजुअल स्टैंडर्ड भी आपका six by thirty six better eye के लिए and six by thirty six worse eye के लिए होना चाहिए, ठीक है। टैटू देखिए, टैटू उनको भी परमिटेड किया जाएगा जिन लोगों को टैटू, जो जनजातीय क्षेत्र के लोग हैं या जिस विशिष्ट समुदाय में जहाँ पे टैटू का प्रचलन है उनको यहाँ पे टैटू में एग्जेम्प्टेड किया जाएगा। लेकिन जो अन्य लोग हैं वो देख लें, अगर उनका ऐसी जगह पे टैटू है तो फिर ना भरें, नॉर्मली तो चल जाता है इसमें, ठीक है। फिर ट्रेनिंग वगैरह की सभी इसमें गाइडलाइंस दी गई हैं, तो आप एक बार अच्छे से इसको पढ़ लीजिएगा। मैं इसको शेयर कर दूंगा टेलीग्राम चैनल पे, और जो भी इंटरेस्टेड अभ्यर्थी हैं वो लोग ज़रूर इस फॉर्म को भरिएगा। अच्छी जॉब है, सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है, देश सेवा करने के लिए अगर कोई तत्पर है तो उसके लिए अच्छी जॉब है, ठीक है। So thank you for watching, please do like and share.